Minecraft 100 Days तुम्होंने हर एक Minecraft YouTuber को देखा होगा इस टॉपिक पर वीडियो बनाते हो है तो मैंने decided किया मैं भी बनाता हू But there was a twist ये वीडियो मैंने पिछले साल रिकॉर्ड किया था इस वीडियो को बनाने में मुझे 200GB of storage लगा मैंने इस वीडियो को एडिट करना कुछ दिरो पहले ही चालू किया मैंने पूरे वीडियो को कट के और 45 मिनिट के एडिट किया सब एडिट करने के बाद next day मैंने cinematics record किया और फिर मैंने editing का file खोला और मेरा software crash हो गया मुझे लगा होता रहता है मैंने वापिस start किया वो वापिस crash हो गया मैंने PC restart किया फिर dry किया और फिर मुझे blue screen of death दिखा I am terrified of this error और अभी हर बार जैसी मैं फाइल खोलता हूँ मुझे blue screen दिखते हूँ system restart हो जाता है अब मैं ये 200GB का क्या करूँ पूरा delete कर दूँ ये दूसरा option वीडियो को छोटा करके एडिट करके डाल दू दूबले कमेट करके बताव